Lebanon में Hezbollah के ठिकानों पर Israel के ताबड़तोड़ हमले जारी हैं। ये दो हज़ार छह के बाद से Lebanon पर हुए सबसे घातक हवाई हमलों में से एक है, जिसमें कम से कम पाँच सौ से ज्यादा लोग मारे गए हैं और हजार से ज्यादा लोग घायल हो गए हैं। इनमें कई महिलाएं और बच्चे भी शामिल हैं। इजरायली सेना ने Lebanon में Hezbollah के ठिकानों पर हवाई हमले से पहले दक्षिणी और पूर्वी Lebanon के नागरिकों को खाली करने की चेतावनी दी थी। इसमें साफ कहा गया था कि Lebanon के बेका घाटी में हमला करने वाली है। आरोप है कि Hezbollah वहां हथियार जमा कर रखा है। अब सवाल ये उठ रहा है, क्या Iran Hezbollah और Lebanon को बचाने के लिए सीधे Israel से सामना करेगा? क्या उसके पास इतनी ताकत और फोर्स है कि वो Israel से आमने सामने की सीधी जंग लड़ पाए? आइए जानते हैं दोनों देशों की मिलिट्री ताकत और कौन किस मामले में कितना बेहतर और दमदार है। सैनिकों के मामले में Iran ज्यादा ताकतवर है, वहीं Israel की टेक्नोलॉजी, Iran के पास मिसाइलें ज्यादा हैं। Israel के पास शानदार रक्षा कवच है। मिलिट्री ताकत की बात करें तो दुनिया के एक सौ पैंतालीस देशों की ग्लोबल रैंकिंग में Iran चौदहवें और Israel सत्रहवें पोजीशन पर है। Iran के पास कुल ग्यारह दशमलव अस्सी लाख सैनिक हैं, वहीं Israel के पास छह दशमलव सत्तर लाख। Iran के पास एक्टिव सैनिक छह दशमलव दस लाख हैं। Iran के पास सैनिक ज्यादा हैं। Iran के पास दो दशमलव दो शून्य लाख पैरामिलिट्री है। Israel के पास मात्र पैंतीस हजार सैनिक हैं। Iran के पास कुल बयालीस हजार वायु सैनिक हैं। अगर थल सैनिकों की बात करें तो Iran के पास तीन दशमलव पांच शून्य लाख तो Israel के पास पांच दशमलव दो छह लाख है। यहाँ पर Israel Iran से आगे है। Iran के पास कुल अठारह हजार पाँच सौ नौ सैनिक हैं, जबकि Israel के पास उन्नीस हजार पाँच सौ। Iran की वायुसेना के पास पाँच सौ इक्यावन एयरक्राफ्ट रिजर्व में है, जबकि तीन सौ अट्ठावन एक्टिव हैं। वहीं Israel के पास छह सौ बारह रिजर्व और चार सौ नब्बे एक्टिव एयरक्राफ्ट हैं। Iran के पास एक सौ छियासी फाइटर जेट्स हैं, जिनमें से एक सौ अस्सी हर समय हमले के लिए तैयार रहते हैं, जबकि Israel के पास दो सौ इकतालीस फाइटर जेट्स हैं, जिनमें से एक सौ तिरानबे हमले के लिए रेडी रहते हैं। यानी इन हमलों में भी Israel Iran से काफी आगे है। Iran के पास एक सौ उनतीस हेलीकॉप्टर्स हैं, जिनमें से चौरासी हमेशा रेडी मोड में रहते हैं, जबकि Israel के पास एक सौ छियालीस हेलीकॉप्टर्स हैं, जिनमें से एक सौ सत्रह एक्टिव मोड में है। Iran के पास तेरह अटैक हेलीकॉप्टर हैं, जबकि Israel के पास अड़तालीस। वहीं अगर बात करें किसके पास कितना हथियार है और कौन ज्यादा ताकतवर है, आपको बताते हैं। Iran के पास कुल मिलाकर उन्नीस सौ छियानवे टैंक हैं, तेरह सौ सत्तानवे इस समय जंग के लिए तैयार हैं। Iran के पास कुल पैंसठ हजार सात सौ पैंसठ सैन्य वाहन हैं, छियालीस हजार से ज्यादा एक्टिव हैं। वहीं Israel की बात करें तो Israel के पास तेरह सौ सत्तर टैंक हैं, जिनमें से एक हजार छियानबे टैंक हमले के लिए तैयार हैं। Israel के पास तिरालीस हजार चार सौ सात सैनिक वाहन हैं, जिनमें से चौंतीस हजार सात सौ छत्तीस एक्टिव मोड में हैं। मैं आपको बता दें, Iran के पास कुल एक सौ एक नौसैनिक एजेंट्स हैं। Iran के पास नौ सबमरीन हैं, Israel के पास पांच हैं। Iran के पास इक्कीस पेट्रोल वेसल हैं, Israel के पास पैंतालीस पेट्रोल वेसल है। कुल मिलाकर अगर Iran और Israel की जंग होती है तो कहीं भी Iran पीछे रहने वाला नहीं है और Israel को मुंह तोड़ जवाब देने के लिए हमेशा तैयार रहेगा।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.